नमस्कार दोस्तों, यूएस के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि russia को ukraine में और ज्यादा परेशानी हो सकती है। मतलब russia कोशिश तो कर रहा है कि ukraine को पूरी तरह से अपने अंडर में ले ले, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं और उसका मेन कारण यह है कि वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा जिस प्रकार से मिलिट्री सपोर्ट दिया जा रहा है ukraine को, ये एक बड़ा कारण है। अब यहां पर क्या हुआ है कि यूएस ने डिसाइड किया है कि Kamikaze drone ये भेजा जाएगा ukraine. अब Kamikaze drone को suicide drone भी कहते हैं। यहां पर आप देख पाओगे US kamikaze drones to add to Ukraine fire power even as civilian deaths mount. तो यहां पर war जो है खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है और लगातार डे बाय डे कुछ ना कुछ जो डेथ का फिगर है वो आपको देखने को मिलता होगा। 30 लाख से ज्यादा लोग यहां पर माइग्रेंट बन चुके हैं। तो इसको डिटेल से समझते हैं कि ये ड्रोन होता क्या है, स्पेशल क्या है और कितने देशों के पास इस तरह का ड्रोन है, भारत के पास है कि नहीं, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, कोई भी exam की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, सभी कोर्स आपको हमारे studyiq पर मिल जाएंगे और वहां पर फ्लैट 33% डिस्काउंट के लिए आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे स्टॉक मार्केट हो, बाकी कोई भी कोर्स हो। और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आपको मिल जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है। देखिए, ड्रोन जो है ना वो पिछले कुछ वर्षों से अगर आप देखोगे तो war के अंदर यहां पर एक बड़ा डिसाइसिव फैक्टर निकलकर सामने आ रहा है। आप याद कीजिएगा पिछले साल जो अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में युद्ध हुआ था, काफी डिसाइसिवली अजरबैजान ने उस युद्ध को जीत लिया था और उसका मेन कारण था ड्रोन। तो ड्रोन कई प्रकार के होते हैं। पहले जो है उतने सोफिस्टिकेटेड drones नहीं हुआ करते थे। पहले तो क्या है कि ड्रोन ज्यादातर अगर आप देखो तो निगरानी रखने के काम आते थे, मतलब कि उसको फ्लाई करके भेज दिया गया दूसरे के टेरिटरी में और देख लिया गया वहां पर हो क्या रहा है। लेकिन धीरे-धीरे ड्रोन के अंदर जो मिसाइल सिस्टम है वो लगाना स्टार्ट कर दिया गया। तो कुछ ड्रोन तो ऐसे होते हैं जो कि मिसाइल्स को फायर करते हैं, राइट। भारत भी उस तरह के drones को अपनाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन यहां पर जो ड्रोन की हम बात कर रहे हैं वो अपने आप में ही मिसाइल है। जी हाँ, जिस ड्रोन की मैं बात कर रहा हूं वो अपने आप में ही मिसाइल है कि वो ड्रोन वहां पर जाएगा और उस टारगेट को खुद को ही अपने आप को समर्पण कर देगा और उसीलिए इसको suicide drone कहा जाता है। इसको Kamikaze drone है जो कि यूएस के द्वारा बनाया जा रहा है और वो अब ukraine में भेज रहे हैं ताकि russia के खिलाफ जो भी यहां पर फाइट में मदद हो सके वो ukraine को दे पाएंगे। और मैं बता दूं कि ज़ेलेंस्की जो ukraine के राष्ट्रपति हैं उन्होंने काफी पैशनेट स्पीच दिया था और एडिशनल हेल्प मांगी थी रशियन फोर्सेस के खिलाफ। इसी को देखते हुए जो बाइडन ने करीब 800 मिलियन डॉलर का मदद देने का निर्णय लिया है कि मिलिट्री एड दिया जाएगा, जिसमें 800 एडिशनल स्टिंगर और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल हो गया, 9000 एंटी टैंक वेपन्स हो गए, 100 ट्रैक टैक्टिकल drones हो गया और कई सारे जो स्मॉल आर्म्स हैं, चाहे मशीन गन है, ग्रेनेड लॉन्चर्स है, ये सारी चीजें यूएस यहां पर दे रहा है। और जो नया पैकेज है वो काफी अनप्रेसिडेंटेड असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, ऐसा बाइडन का कहना है। तो चलिए Kamikaze drone पर आते हैं स्पेसिफिकली, क्योंकि हम इसी की बात कर रहे हैं।
इस ड्रोन में अगर आप देखोगे ना तो होता क्या है कि इसके अंदर एक्सप्लोसिव होता है, मतलब ड्रोन के अंदर ही एक्सप्लोसिव भर दिया जाता है एक प्रकार से, और डायरेक्टली इसको किसी टैंक पर गिरा दिया जाएगा या फिर कोई सेना की टुकड़ी है, ट्रूप्स वहां पर हैं, वहां पर उनको गिरा दिया जाएगा ताकि मैक्सिमम जो डैमेज है वो हो सके। सिंगल यूज वेपन होता है, जाहिर सी बात है एक बार आपने इसको लॉन्च कर दिया और फिर इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा, तो सिंगल यूज होता है। और बाकी जितने भी drones आते हैं यूएस के उससे कहीं ज्यादा चीपर है, ये सस्ता है, मैं आपको आगे बताऊंगा। और दो साइजेस में आता है बेसिकली। सबसे पहला वाला है उसको कहा जाता है स्विचेबल 300 और दूसरा होता है उसको कहा जाता है स्विचेबल 600। तो स्विचेबल 300 अगर आप देखोगे तो इसका वेट करीब 5 पाउंड के आसपास होता है और 15 मिनट्स तक ये फ्लाई कर सकता है। और इसकी खास बात यह है कि आप इसको बैक पैक में भी कैरी कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये देखिए, छोटा सा है आपका, राइट, यहीं से इसको लॉन्च करना होता है और जब लॉन्च होता है ये आप देख रहे हो इस तरह का निकल के इसके जो विंग्स वगैरह हैं इस तरह से निकल जाते हैं और ये लॉन्च हो जाता है। तो ये स्विचेबल 300 है, ये छोटा वर्जन है, राइट। और इसके अलावा जो बड़ा वर्जन है ये काफी बड़ा हो जाता है स्विचेबल 600, जिस जो कि 50 पाउंड का है और 40 मिनट्स तक ये फ्लाई कर सकता है। इसको लॉइटरिंग मिसाइल भी कहते हैं। लॉइटरिंग क्यों कहते हैं? क्योंकि अगर मान लो आपको किसी ड्रोन को अगर वहीं पर खड़ा रखना है, मतलब हवा में ही उसको रखना है कि 10 मिनट तक वहीं खड़ा रहे, राइट, तो वो भी आप कर सकते हो इस वाले को, और किसी भी व्हीकल्स वगैरह के ऊपर आप इसको टारगेट कर पाएंगे। तो बेसिकली कहने का मतलब है कि जो drones है ना उनके अंदर जो कैपेबिलिटी है it is basically to pass the traditional defence system. मतलब पहले तो क्या होता था कि अगर आपको कहीं मिसाइल छोड़ना है तो बहुत ज़्यादा हैवी कॉस्ट आता था, समय लगता था। अब उससे निकलकर लोग ड्रोन की तरफ जा रहे हैं, स्पेशली suicide drone, ड्रोन की तरफ। अब पीपल अगर आप देखोगे पूरे विश्व भर में ज़्यादातर अकस्टम्ड हैं बाकी जो drones होते हैं, जैसे प्रीडेटर, प्रीडेटर बी आपने सुना होगा जो कि भारत ने भी लिया, तो प्रीडेटर बी एक काफ़ी बड़ा ड्रोन होता है। अब इसके माध्यम से यहाँ पर क्या है कि जो मिसाइल्स वगैरह हैं, वेपन्स वगैरह हैं, उसको इंस्टॉल कर दिया जाता है, तो ड्रोन के माध्यम से भी आप अटैक कर पाओगे। और यहाँ पर हेल फायर जो मिसाइल है वो लॉन्च किया जा सकता है प्रीडेटर बी के माध्यम से। तो ये तो काफ़ी बड़े होते हैं और इसकी कॉस्ट भी अगर आप देखोगे ना तो करीब 1.5 लाख डॉलर के आसपास आती है। जी हाँ, और वहीं अगर हम काम, Kamikaze drones की बात करें तो सिर्फ 6000 डॉलर में ये जो ड्रोन है वो मिल जाता है। और इसके अलावा क्योंकि ये काफ़ी छोटा होता है, ये जो कामाकाजी वाला ड्रोन है ये काफ़ी छोटा होता है, इसकी वजह से ये डिटेक्ट भी नहीं कर पाते, मतलब रडार वगैरह इसको डिटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो ये भी एक इसका एडिशनल बेनिफिट है। इसको ह्यूमन इंटरवेंशन भी नहीं चाहिए, मतलब कि प्रेडेटर बी के लिए तो क्या आपको लगातार मॉनिटरिंग करनी पड़ेगी, ये ड्रोन कहाँ जा रहा है, कैसे जा रहा है। यहाँ पर तो क्या है, आपको सिर्फ फेशियल रिकॉग्निशन के माध्यम से ही आप अटैक कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि एक बार आपने इसके अंदर फीड कर दिया, सपोज किसी टेररिस्ट का फोटो फीड हो गया उसके अंदर, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, वहां पर जाएगा और फेशियल रिकॉग्निशन के माध्यम से अगर उसको लगेगा कि हाँ ये वही टेररिस्ट है, और फिर उसके ऊपर हमला कर देगा, अपने आप को जो है खत्म कर देगा, तो suicide drone हो गया ये। तो ये काफी सारी खास बात है इस पर्टिकुलर suicide drone की। जहां तक टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात है, देखिए एक तो जो मैंने बताया ना, इसको स्विचेबल क्यों कहा जाता है। स्विचेबल का मतलब है कि ये बैकपैक के अंदर रहता है और जब इसको लॉन्च किया जाता है तो विंग्स खुल जाते हैं, तो स्विचेबल इसीलिए इसको यहां पर बोला गया। इसके अलावा यहां पर सेवन माइल्स तक ये टारगेट हिट, हिट कर जाएगा और एरो विनोनमेंट इनकॉर्पोरेशन के द्वारा इसको बनाया गया है। सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी, बताया जाता है कि यूएस ने अफगानिस्तान के अंदर किया था 2010 में, तालिबान के खिलाफ इसका इस्तेमाल किया गया था। और इसकी मैं आपको एक और बहुत खास बात बताता हूं। बेसिकली क्या है ना कि इसके अंदर आप अटैक का जो रेडियस है वो भी वो भी आप तय कर पाओगे। मान लो, मान मान के चलो एक गाड़ी है, ठीक है, एक कार है, उस कार को आप खत्म करना चाहते हो, ठीक है, लेकिन कार को इस तरह खत्म करना है कि पैसेंजर पीछे बैठा जो पैसेंजर है वो बच जाए और जो जो ड्राइवर है उसको आप खत्म करना चाह रहे हो, ठीक है। तो यहां पर सिंपली क्या होगा कि ड्रोन आएगा और उतने ही रेडियस में ड्राइवर को ही वो सिर्फ खत्म करेगा, पैसेंजर जो है वो बच जाएगा। मतलब इतना रेडियस भी आप तय कर पाओगे कि इसका जो इंपैक्ट है वो इसी रेडियस में होना चाहिए। जैसे कि और एक और खास बात है कि दो सेकंड पहले भी आप इसको जो है स्विच ऑफ कर सकते हो। मतलब कि ये जैसे ही अटैक करने जा रहा है ग्राउंड पर और आपको लगा कि नहीं वहां पर सिविलियंस हैं, निर्दोष की जान जा सकती है, तो दो सेकंड पहले तक आप इस लॉन्च को कैंसिल कर सकते हो। जैसे कि मैं बताऊं तो अफगानिस्तान के अंदर एक बार क्या हुआ था कि दस सिविलियंस की मृत्यु हो गई थी, जिसमें सात बच्चे बताए जाते हैं। तो उस समय काफी ज्यादा जो है उसने रिग्रेट किया था यूएस ने इस चीज को लेकर। लेकिन प्रॉब्लम क्या था कि एक बार वो ड्रोन लॉन्च हो गया था फिर उसको वापस नहीं बुला सकते थे। लेकिन इस पर्टिकुलर ड्रोन को दो सेकंड पहले भी आप इस अटैक को कैंसिल कर पाओगे, ये खास बात है। इसके अलावा इसके अंदर कैमरा फिट होता है कि इंपैक्ट के पहले सब कुछ आपको वीडियो कैमरे के थ्रू दिख जाएगा। Real time monitoring 63 miles per hour के हिसाब से जो है वो आपका ट्रैवल कर सकता है। तो ये है सारा चीज। लेकिन आखिरी में क्वेश्चन आपके मन में ये भी आना चाहिए कि ये जो ड्रोन है क्या सिर्फ यूएस के पास है? देखिए यूएस के पास सबसे एडवांस्ड वर्जन आप कह सकते हो यूएस के पास है, लेकिन इस तरह के कई वर्जन बाकी देशों के पास भी देखने को मिलेंगे, Russia, China, Israel, Iran, Turkey, ठीक है, इन देशों के पास भी हैं। जैसे कि ईरान ने आपने देखा होगा बहुत सारे इसी साल करीब दस अटैक कराए हैं इराक और सीरिया में। मतलब कि ईरान जो है वो क्या करता है यूजुअली जो यूएस के एसेट्स हैं इराक के अंदर, सीरिया के अंदर, उसको अटैक कराता रहता है, तो इस तरह के drones की सहायता लेता है। इसके अलावा अजरबैजान और जो अर्मेनिया का युद्ध हुआ था आपको याद होगा, ये अगेन आप यहां पर देख सकते हो, अजरबैजान यहां पर है, ये अर्मेनिया है, दोनों के बीच में युद्ध हुआ था। तो अजरबैजान डिसाइसिवली इस war को जीत गया था क्योंकि इसने ड्रोन का इस्तेमाल किया था इस तरह के। और एक और यहां पर आप देख पाओगे कि russia जो है वो भी इस तरह के suicide drones का इस्तेमाल कर रहा है अभी इस समय यूक्रेन war के दौरान। और इनफैक्ट जो हौती रेबल्स हैं यहाँ पर यमन में, नीचे ये हौती रेबल्स हैं, उन्होंने भी सऊदी अरब की कुछ फैसिलिटीज़ जो हैं, जो उनके ऑयल फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर भी अटैक कराया था। तो ये पूरा सिचुएशन है। तो जाहिर सी बात है ये ड्रोन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आज के कॉन्टेक्स्ट में। और इसीलिए देखते हुए आर्मी ने भी पिछले साल करीब हंड्रेड इसराइल से Kamikaze जो drones है उसका यहाँ पर ऑर्डर किया था, ठीक है। तो भारत भी इसको मंगा रहा है, भारत के पास होगा भी, I am very sure, but हमें यहाँ पर इंडिजीनस इस तरह के drones को प्रोड्यूस करने की आवश्यकता है डेफिनेटली।
ताकि हमें किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहना पड़े, एटलीस्ट डिफेंस के मामले में। तो ये पूरा वीडियो था, आई होप कि हर एक चीज आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो ड्रोन की बात करें ना तो भारत सरकार ने कुछ नया कैटेगरीज वगैरह लाया था कि ये, ये नैनो ड्रोन होगा, ये मीडियम है, ये लार्ज ड्रोन है, ठीक है। तो क्या बता सकते हो जो नैनो ड्रोन है उसका वेट कितना होना चाहिए, कितने तक का वेट होगा तो उसको नैनो कैटेगरी में हम लेंगे। यहाँ पर इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, simply use this code. I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.